नमस्कर दोस्तो मेरे चैनल में आपका स्वागत है मैं हूँ सुरंदर पलंबर और आप देख रहे हैं मेरे चैनल पलंबर वीडियो यहाँ पर जो आप ये पाइप देख रहे हैं दोस्तो ये आधा इंच की फिटिंग हुई है ये यू पीविसी के है और जो उपर टंकी से य लाइन आई है यह आदा इंच किया है उपर जो मोटर के लिए लाइन गई है वह भी आदा इंच किया है लेकिन अंदर टाइले लगे हुए बातरम के हमें यह फिटिंग बाहर से इसको कनवर्ट करना है सी पीवीची में हम यहाँ पर बड़ी पाइप लगा रहे है तो सी सी पीवीची का है तो इसको कनवर्ट करने के लिए हमें क्या क्या चाहिए हमें क्या इसमें लगाना पड़ेगा वह हम दिखाएंगे बने रही है मेरे साथ वीडियो में मैं हूं सुरंदर पलंबर और आप देख रहे हैं मेरा चैनल प्लंबर वीडियो मैं प्लंबिंग से वीडियो डालते रहता हूं तो इस वीडियो पर कमेट हो तो जरूर करना तो आप जी देख रहे हो यह सी बीबीची की पॉना इंच की पाइप है और वो उधर जो पहले लगी हुए है वो आदा इंच की यू पीबीची की पाइप है तो इसको कनवर्ट करने के लिए हमारे प दोस्तों यह सी पीबीची की है पॉना इंच बाइप आदा इंच की और इसके उपर हमने टैफलों टैफ लगा रखा है यह जो मेरे हाथ में है यह आदा इंच का यू पीबीची का आदा इंच बाइप आदा इंच का ब्राश का एफटी है दोस्तों तो यह जो सी पीबीच का empty है हमने टेफलों टेप लगा रखा है वेसे लेकिन हम इसको उपर solvent apply करके इन दोनों को आपस में यहां पर कस देते हैं आप से आओ तो pipe रिंच यूज़ कर सकते हो लेकिन मेरा मानना है कि मैं इसको हाथ से इतना जोर से कर सकता हूँ कि यह सामने टकर लग जाएगी और यह लीक नहीं होगा जैसे कि हम कोई point में पलक करते हैं आज से टेफलों टेफ लगाने के बाद तो यह मैंने कर दिया है एक तरफ CPVC और एक तरफ UPVC के है तो अभी जो पाइपटी है आदा इंच की ब्रास की आधे वाय आधे की उसमें हमने CBVC solvent लगाया है और अभी मैं दिखाता हूँ जो आदा इंच की pipe जो अंदर जीरी के अंदर है उसके उपर भी solvent लगा दिया है तो मैं यह लाइब वीडियो आपको करके दिखाऊंगा कि इसको कैसे कनवर्ट करते हैं वैसे आप समझ जी गए होंगे लेकिन आप यह वीडियो देख सकते हो जिसे आप असानी से यह कर सकते हो तो यह UPVC का जो FT लगाया है इसको आदा इंच में दोनों के solution लगाने के बाद इसके उपर apply करते के बाद इसको चड़ा देते हैं दोस्तों तो अब हमारे पास आगे की जो fitting है वो हो गई CPVC CPVC इसको अभी हम जोडने के लिए हमें elbow लगाना पड़ेगा लेकिन अभी यह convert हो चुकी है तो हमें अभी कोई दिक्कत होने वाली नहीं है यह CPVC पॉना इंच में हमने इसको आदा इंच UPVC को convert कर दिया है तो तो अभी हम elbow लगा रहे हैं और इसके बीच में जो टुकड आप चाहो तो इसमें Lt U PVC लग सकते हो FTC PVC का लग सकते हो आपकी जैसी वीच्चा है लेकिन हमने इहां पर FTC UPVC आधा इंच का लिए है और MT CPVC कर लिए हैं आप चाहो जैसे आपकी मर्जिये A की बात है कोई चीज ले सकते हो कोई सी आप असानी से इसको convert कर सकते हो तो यह है और यह convert हो गया है तो आप देख रहे हो कि UPVC जो पहले की fitting थी चूड़ी वाली उसको हमने UPVC को हमने CPVC को बदल दिया है तो कैसे लिए वीडियो कमेंट जुरूर करना मेरे चैनल को subscribe करना धन्यवाद दोस्तों धन्यवाद